जेनलमन, we welcome you all to the military training academy और मुझे यकीन है के एक साल के बाद, आप सभी की training पूरी होने पर, you all will be the best officers of the Indian Army. During this training, you'll be under the charge of a best officer, Major Abhimanyi हूँ. अगले एक साल तक, आप Major Abhimanyi को रिपोर्ट करेंगे, all the very best gentleman, जैहिन. अटेंशन, सार, लेफ्ट अन, वहाँ, सेकंड फाइल में, जो थर्ड कडेट है, जरबार आएंगे. अबाँट तर्ण, थर्ड फाइल, फर्स कडेट, सेप आउट, लेफ्ट तर्ण, प्लीज सेव में, सेर, वो थर्ड फाइल में फोर्स बंदा आपने मिस्कर दिया. एच उपेर उस्तम, बार निकलो. काश तुम लोगोंने मेरी बात मान ली होती, मत मारो, मत मारो कह रहा था, नौ टेल मी, पेर पर अटाक किस ने किया? मार, टांग पर, मार, मार, तो टांग, आजा, अपना पेर पकड़, अब ग्राउंड के सौ राउंड मार, चल निकल, शोल्डर पे किस ने मारा था? विदेशी लड़कियों को छेड़ेगा, नीचे बेट, जम, अंडर्ड राउंड निकल, तुम लोग में एक स्टन्ट मास्टर था न, जो एकदम रोल वोल करके फाइट कर रहा था, परो, रोल करके मार, उस्ते मारा, आजा बाई, बंदिर में भक्त ऐसे रोल करते हैं, सौ परिक्रमा लगाई है, तधास तू, सर मैं तो सुष देख रहा था, अरे आप तो फाइट कॉड़नेटर थे न, ओल देम, इधर से घचिट मैन, अभी तरह घर मी निकालता है, ठिक टक किया न, तेरे लिए कुछ स्पेशल सोचा है, इस कैम्प में 200 आर्मी के लोग है, हर ए जबर टिक्रमा थे, प्रिक्ला दो अन, और त्जागाँ अन, वडिक्राँ में सब्सक्राइब। तबरेंल सेटी इस था क्या कर रहे हो तुम, क्या कर रहे हो तुम, कर नो बो, हुख हाई, हाई हे, मामा, यह किसकी बच्ची है, घर में नर्जरी खोल दी गया सीधा कॉलेज खोलूँगा, बेबी सिटिंग कर रहा हूँ, पडोसी की बच्ची है मतलब बात लीक हो गई कि तुम बेरोजगार हो हाई बेबी बहुत बुरा हुआ इस बच्ची के साथ इसके पापा गुरुमूर्ती ने बैलकनी से कूट कर सुसाइट कर लिया क्या कह रहे हो मामा इस शहर के हर घर में टीवी, एसी, वाशिंग, मशीन, फ्रिज, हर चीज होती है और ये सब चीजे आती कहां से हैं क्रेडिट काड के एम आई पर गुरुमूर्ती ने भी यही किया लोन चुकाने से उसे मरना असान लगा इसकी मा इंशॉरंस का पैसा लेने गई है एक सेकंड पकाट मेरी सीटी बज गई है आज आओ बेटा तुम्हारी मम्मी आती होगी बेटा शादी हो जाती तो मेरी ऐसे सीटी नहीं बचती रूते नहीं बेटा मम्मी आती होगी वो तुम्हारे लिए कुछ इस्क्यूज में यही होगी गुरुमूर्थी का घर कौनसा है? अगला फ्लाट है उस पर तो ताला लगा है हाँ आती होगी हाँ मैं वही हूँ सर वो सुसाइड केस वाला गुरुमूर्थी अरे बहुत टेंशन हो गया है ठीक है ठीक है आँ में ओफिस मैके मिलता हूँ हाँ मैं बात में फोन करता हूँ मैडम आप गुरुमूर्थी जी की मिसस है जी हाँ कहिए मैं कितनी बार फोन करू तुमको फोन उठाने को होता नही है नहीं या पति ना मरते टाइम बोला था नहीं कोई प्रॉपटी नहीं है तो लोन लेने में मज़ा रहा था क्या प्लीज चिलाये मत तो पुझा गरूँ मुझे दो महिने का टाइम दीजी टाइम देने से क्या होगा तिरा पती लॉट आएगा कहां से लाएगी इतना पैसा और तू भी मर जाएगी तो लोन कॉन चु वहाँ छे पैंक से करोडों का लोन लेके वीजय मालिया वीजय मालिया वॉड़न में आश कर रहा है उससे मांगा था गभी जबाग निगा चोटा बिजनसमैन ओटो चलाने वाला नौकरी करने वाले लोगों से एड़िकेशन लोन बोलके एड़ी शुडेंट को लूपते ह अपने लोन का अमाउंट मांगना गलत नहीं है लेकिन दिन रात फोन करके घर पे आके बत्तमीजी करना कुंडा करदी करना आउदत बन गई है तु जानता है मैं आर्मी ओफिसर हम फिर से तेरा मनूस चेरा इस एरिया में कहीं तिखा ना चार खुली पीजे में उतार दू फैक से है फैक से है फैक से है शुक्र मनाओ किसे ने तुम्हारी मारपीट का वीडियो नहीं बनाया क्यों इतने जजबाती हो जाते हो वो मामूली सा सब इंस्पेक्टर मुझसे सवाल कर रहा है फैक से तुम्हारी फोटो और कंप्लेंट भेजी है इस साल के तुम्हारी ये साथ भी सौरी है मैं तुम्हारी फिजिकली फिट बट साइकोलोचिकली ये टोटली अन्फिट मैं तुम्हें छे हफ़ते का टाइम दे रहा हूं इतने टाइम में गवर्मिंट ऑदराइज साइकार्टर से कंसल्ट करो एंगर मैनेजमेंट सेशन कंप्लीट करो फिट होने का सर्टिफिकेट इशू करवाओ उसके बाद ही तुम्हें अकाडमी में वापस इंट्री में लेगी मेरे लिए एक मामी ढून दो परना ऐसे ही पागल खाने में एडमिट करना पड़ेगा मुझा अंदर तो चल बहुत मामी मीलेंगी अपने भांजे को कह रहा हूँ इनका अपॉइंट्मेंट लिए अभी आई नहीं है आप वेट कीजिए रतिदेवी जरूर ये 1950 की कोई विंटेज मॉडल होगी देख लिए बस मिलना ही तो है स्ट्रेंज साउंड कमिंग कहां से सर एक्सक्यूज मी सर लिवर में पेन हो रहा है सुसु आ रही है किसी से मार खा के आए कोई प्राब्लम नहीं कोई भी प्राब्लम हो तो बताईएगा जोटे जोटी बात पे घुसा आता है मुझे देड़ पसली का इंसान पहले जोर से बोलना तो सीख ले तेरे साथ पुष्टों में से किसी ने गुसा नहीं किया होगा मुझे शेंडी लगा रहा है मैं डेट पसली लगता हूँ मैं डेर पसली लगता हूँ तो के मैं इंसान नहीं हो देखिए भाई सब चिलाएए मत भरबरा आके गिर जाएंगे तो सुल्तान ज्यासा फिट है मैं टीबी का मरीज हूँ तो सो साल जिएगा मैं कल कपर में जाऊँगा यही करणा जा रहा है तो मित्ती के खिलाओने से भी नाजुक हैं आप जादा हिलेंगे तो बिखर जाएंगे मैं कोई खिलाओना हूँ जो हिलूँगा तो बिखर जाऊँगा तुझे मैं अपनी पावर दिखाता हूँ आज अचानत हो जाएंगे सर मैं तुझे टी डालूँगा मैं तुझे फार डालूँगा तुझे पता नहीं है मैं सहें ती खिलो का हाथ है और एक बार यहाथ उड़ गया तो इंसान उड़ता नहीं है उड़ जाता है जैसे दोड गया इसे समीके सारे डालो गया दे क्या भांजे मैं तो आदे घंटे में पागल हो गया तु भला छे हफते यहां कैसे रुकेगा कोई पागल ही यहां छे हफते तक रुकेगा काउंटर पे जाईए अगले छे हफते के फॉर में एक साथ लाईए डॉक्टर एक ही जटके में सब पे साइन करेगी कहीं तु मजाद तो नहीं कर रहा है छे हफते की छुट्टी लेने वाला हूं यह कौन है रती देवी और कौन विंटेज मॉडल डॉक्टर इसका नाम अभी मन्यू है और आपको इसका गुस्सा शांत करना है लगता है कान फ्यूज है डॉक्टर इसका नाम अभी मन्यू है बात बात पे गुस्सा करता है आपको इसे ठीक करना है जाड़ना पोछना छोड़ो पेशेंट करने दो यह एंटीक पीस तो बाई निकली चल बैट जा चल सफाई तो ऐसे कर रही है जैसे बहुत बड़ी डॉक्टर है मैडम यहाँ दो मेंटल पेशेंट्स आये हैं लगता है जटका देकर ही ठीक करना होगा अरे भापरे नाम सुनके लगा पुराने जमाने का टेलिग्राम होगी पर यह तो लेटिस स्टाइल की इंस्टाग्राम निकली यह मेरा परसनल ओपिनिन है भाणजे तेरी मामी मिल गई आप में अभी मन्यू कौन है जो आपके सामने बैठा है छे फुट का हट्टा कट्टा गबरू हेलो अभी मेन्यू आप अपनी सारी रिपोर्ट्स लाए हैं स्कूल या कॉलिज किसका रिपोर्ट काड़ चाहिए लगता है आपको गुस्सा बहुत जल्दी आता है इंस्टेंट कॉफी से फास्ट सिर्ण थोड़ा आगे आए टेल में डियर रती शायद आप नर्वस जल्दी हो जाते हैं आपको कैसे पता है मुझे इसका इलाज भी पता है इलाज कैसा? मेरी मेड ने बिजली के जटके देने के राय दी है इंडरिक लिए मुझे बाहर में लिख लिए करें तो अभी तक यहां क्यों रुके हो मैं बाहर आपका बिट कर रहा हूँ इसके लीचे चाय की नप्री पर तो बताओ अभी मैन्यो आपको किन बातों पर गुस्सा आता है अन्याय होते देखता हूँ तो बहुत गुस्सा आता है मुझे और वो लोग जो अन्याय का तमाशा जिन्दा लाश की तरह देखते हैं न उन्हें मैं कोमा पेशन कहता हूँ और तुम चाहती हो कि मैं गुस्सा भूल कर कोमा पेशन बन जाओ मैं जैसा भी हूँ ठीक हूँ अन्याय देखके घुसा करना गलत नहीं लेकिन उसे मारना गलत था क्या सही है और क्या गलत है तुमसे सीखने की जरूरत नहीं है मुझे मैंने ही कह रही कि गलत है गलत लगा उसे लिए आपको मेरे पास भेज़ा सीरीब ऑफिसर तो बोलेंगे इना कोई चॉइस नहीं है ये बस एक फोर्मालिटी है और यहा आना मेरी मज़बूरी मेरे पास भी ओप्षेन नहीं है ये भी एक फोर्मालिटी है ये मेरे छे हफ़ते के फॉर्म्स है, ये भी एक फॉर्मालिटी है, तुम बस इन पर साइन कर दो, ये फॉर्मालिटी पूरी हो जाएंगी, और मैं यहाँ से चला जाओंगा, हम, जब सब कुछ फॉर्मालिटी ही है, तो अभी मन्यों बिना आपकी मेंटल हेल्थ चेक के ये पेपर्स में साइन नहीं कर सकती, मैं मेंटल दिखता हूँ, बाहर बैठे पागल के जैसा, ऐसा तो मैंने नहीं कहा, पर आपकी हरकतों से वही लग रहा है, तुम्हें लाइफ पर साइन करो, तुम्हें एक अच्छे ट्रेनर हो, अपने करेट्स को अच्छे ऑफिसर बनाते हो, इंसान भी ठीक ठाको, लेकिन गलत बातों पर रियाक्ट करते हो, इस वक्त घुसा मुझे भी आ रहा है, तो इसका मतलब ये तो नहीं कि मैं तुम्हारे पिटाई कर दू, तुम्हारे अक्याडमी नहीं, कि मैं तुम्हारे ओर्रस मानू, अगले छे हफ्तों तक, मेरे पास कॉले स्टूडन की तरह आना, फिर मैं इस पे पक्का साइन कर दूँगे, जिस दिन भी तुम, एक घंटा बिना गुस्टा की बात करोगे, मैं इस पॉर्म पे साइन कर अच्छे स्टूडन की तरह डेली अटेंडन्स देना, इसे रखो, जब भी गुस्टा आए इसे दबाना और दस तक की गिंती करना, गुस्टा भाग जाएगा, शी यो नेक्स सेशन, नमस्ते साब, या श्लाया है, साब, इस बार थोड़ा कम कर दीजे न, इतने कम में काम नहीं होगा, थोड़ा एड़िस कर लीजे, फाइल से चार पर नहीं तो भाड़ने है, उसके लिए बहुत ज्यादा पैसा है सर, पांच सब इंस्पेक्टर केस पर काम कर रहे हैं, आप पे किसी दर की आँश नहीं आएगी, क्या बात है सर, अलत काम करने में हिचक हो रही है, काम हो जाएगा, मतलब डील होके न सर, भाई को बोलो, शुकरवार पारा बज़े से पहले पैसे मेरे आकाउंट में डाले, ओके सर, परना आप में फिकर रहे हैं सर, आज तुम्हारा फर्स सेशन है, यह बताओ सबसे ज्यादा क्या पसंद है, तुम से पूछ रही हूँ, खुछ बताओगे कि नहीं, तुमने कहा था न, एक घंटे तक गुस्सा कंट्रोल करो, तो तुम पेपर्स पसाइन कर दोगी, तुम बोलती रहो, मैं तो चुपी रहो ठीक है, अब मैं बोलूँगे और तुम सुनोगे, देखो अभी मन्यू, हर इंसान अपने चारों और होने वाली घटनाओं पे रियाक्ट करता है, अगर वही इंसिदेंस बच्पन में देखे हो और वो रियाक्ट नहीं कर पाता, तो गुस्सा अंदर ही अंदर पनपने गई हूँ, क्यों? अपनी सिस्टर से मिलने, जो इस फोटो में है, वो तुमारी सिस्टर है, वहाँ क्या करती है वो? वो यूमन राइट अक्टिविस्ट है, फ्रेंच सिटिजन, नाम क्या उनका? सरोजा देवी, ओ, सरोजा देवी, नाइस, उनकी शादी हो गई है क्या? यह सब क्यों पूछ रहा हूँ? अरे, ऐसे कैजूली पूछ रहा हूँ, शादी हो गई है क्या? नहीं. सूपर्ब, ब्रेट, तो अब तुम्हारा मकसद है मेरा गुस्सा भगाना, मेरा मकसद है इस देश से भाग जाना, कितना अजीब इत्तफाक है, है ना? मान लो, तुम चांदनी चौक में रहती हो, और तुम्हें वहां से डिफेंस कॉलनी जाना है, ट्राफिक के बीच में गुस्सा आय भी ना जा सकती हो, अरे, इंपॉसिबल है, कोई हौन मारेगा, कोई गलब साइट से ओवर टेक करेगा, फुट पात पे चलने के बजाए, लोग रस्ते के बीच से चलेंगे, वी आइपी के लिए रास्ता रोका जाएगा, हवलदार तुम्हारा चलान काटेंगे, ऐसे में तो किसी सन्यासी को भी गुस्सा आ जाएगा, अब सोचो, मैं फॉरें में रहूंगा,